Outlook matters Harshad Malik के साथ, नजरिया ही जरिया है।
लाइफ में हम लोग अपनी जिस मंजिल की ओर बढ़ते हैं, हमें उसमें ना बहुत घबराहट होती है। We all fear to stand alone in this world. हमें हमेशा अपने आसपास ना कुछ ना कुछ सिक्योरिटी जरूर चाहिए, या तो माँ बाप की चाहिए या सोसाइटी की चाहिए, किसी ना किसी की चाहिए। और अगर वो नहीं है तो एक अजीब सी घबराहट, अजीब सा फियर हमारे अंदर आ जाता है। अगर मैं अपने किसी मंजिल, अपने किसी विजन पे आगे बढ़ता हूं तो 10,000 तरीके की दिक्कतें, परेशानियां मेरे अंदर उजागर होती हैं। मुझे लोग हंसते हुए मेरे पे दिखते हैं, मुझे लोग कैलकुलेट करते हुए देखते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं जीत नहीं पाया, मैं आगे पहुंच नहीं पाया, तो मेरे घर वाले क्या कहेंगे, मेरे दोस्त क्या कहेंगे। मुझे हर रात, हर दिन में यह भी दिखता है कि मेरे कुछ लोगों ने अचीवमेंट कर ली है, मेरे रिश्तेदारों ने कर ली है, मैंने क्यों नहीं करी, मैं उस पॉइंट तक क्यों नहीं पहुंचा। अपनी मंजिल पे बढ़ते हुए हमें अपने पाथ पे भी यकीन नहीं होता कि वो पाथ हमें कहीं पहुंचाएगा, क्योंकि हम हर किसी को डेस्टिनेशन और ऑब्जेक्टिव बिल्कुल क्लियर चाहिए, एक क्लियर पाथ चाहिए। बट ऐसा लाइफ में होता नहीं है। We have to trust our vision, we have to trust that first step which has to be taken by us. बहुत जरूरी है। इस दुनिया में हम लोग अकेले आए थे, बहुत झगड़ते हुए, रोते हुए आए थे, कोई हमारे साथ नहीं था। इस दुनिया से जब हम जाएंगे तो भी अकेले जाएंगे। तो जब एक खूबसूरत सी दुनिया का हमें इतना सा सफर मिला है, तो क्यों ना अपने पे ट्रस्ट करते हुए, अपने विजन को क्लियर करते हुए और अपने लिए जिए। क्यों हर वक्त हमें किसी ना किसी का सहारा ही चाहिए? क्यों हर वक्त हमें एक गुड नोट या एक तारीफ ही चाहिए कि हम एक सही पाथ के ऊपर हैं? इस दुनिया में जितने इन्वेंशंस हुए हैं, जितनी नई खोज हुई है, वो किसी के पागलपने की, किसी के ऑब्जेक्टिव की, किसी के नशे की हुई है। आपको याद है स्कूल डेज के टाइम में एक खूबसूरत सी पोइम हुआ करती थी, Two roads diverged in wood and I took the one less traveled by and that made the difference. क्या तात्पर्य है इसका? जंगल में दो रास्ते थे। ये लाइफ एक वुड्स है, एक जंगल है, जिसमें अलग अलग तरीके के रास्ते जाते हैं। एक रास्ता वो होता है जो सोसाइटी हमें शुरू से दिखाती है, जब से हम पैदा होते हैं, स्कूल में जाते हैं, कॉलेज में जाते हैं, बाहर निकलते हैं कि हमें ये जॉब लेनी है, ये बिजनेस फॉलो करना है, इससे हमें सिक्योरिटी मिलती है, सब मिलती है। और एक रास्ता ऐसा होता है जहां पे मैं खुद से बात करता हूं कि एक्चुअली में मैं क्या करना चाहता हूं, क्या मैं वहां तक पहुंच के किसी दिन इस एहसास में रहना चाहता हूं कि मैंने जो स्टेप लिया वो ठीक नहीं था, ये वो नहीं था जो मैं करना चाहता था, ये मैंने वो किया जो मेरे माँ बाप, जो मेरी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज और सिक्योरिटीज कराना चाहती थी, या मैं वो करूं जिससे आज मैं खुद को सेटिस्फेक्शन फील करता हूं और आगे मैं रोऊं ना, किसी से शिकायत ना करूं। नेसेसरी नहीं है कि वो रास्ता मुझे सक्सेसफुल करे, बट वो रास्ता जिसे मैं खुद से चुनता हूं, अपनी सोच से चुनता हूं, अपनी ईमान से चुनता हूं, अपनी सेल्फ अवेयरनेस जगा के चुनता हूं, वो मुझे एक हैप्पीनेस देता है, एक सेटिस्फैक्शन देता है कि मैंने वो स्टेप उठाया। क्योंकि फिर मुझे कुछ और नहीं दिखता जब मैं अपने रास्ते पे बढ़ता हूं। आपने घोड़ा देखा है रेस का? रेस में जो भागता है उसके ब्लिंकर्स लगे होते हैं साइड में, कभी गौर से देखिए। वो ब्लिंकर्स उसके ऊपर इसलिए होते हैं कि वो जब रेस में भागे तो उसको अपने लेफ्ट अपने राइट कुछ ना देखे, वो अपने गंतव्य की ओर तेजी से भागता जाता है, भागता जाता है, उसको कोई भी डिस्ट्रैक्शन इधर फॉलो नहीं करता और लोग चीयर्स अप करते रहते हैं क्योंकि भागते हुए को अपनी मंजिल की ओर भागते हुए के पीछे सब लोग खड़े हुए हैं और वो घोड़ा एंड में अपनी मंजिल तक पहुंचता है और जीतता है। फर्स्ट सेकंड थर्ड आए इससे मायने नहीं है। अगर आप गौर करेंगे, घोड़े को फर्स्ट सेकंड थर्ड से मतलब नहीं होता, पब्लिक को मतलब होता है, घोड़े को गंतव्य तक पहुंचने का मंजिल होता है। यही हम ह्यूमंस की लाइफ में है। अगर मुझे किसी जगह पे पहुंचना है तो मुझे खड़ा होना है, मुझे अपने साथ ब्लिंकर्स लगाने हैं, मेरे को उस टारगेट को आइडेंटिफाई करना है, मेरे को आगे बढ़ते जाना है, मुझे अपने रिश्तेदार, दोस्त, फैमिली सर्कल कोई चीज नहीं सोचनी और मुझे अपने विजन को पहले स्टेप से आगे बढ़ना है। जैसे ही मैं स्टेप पे आगे बढ़ता हूं, आप यकीन करिए एक अनोखी सी खूबसूरती सी अनुभूति होती है हमें इस दुनिया में। अचानक जो चीजें हम सोच रहे होते हैं वो हमारे सामने होनी शुरू हो जाती हैं। आप सबने सीक्रेट पढ़ी होगी और ये फैक्ट है, वो लोग जो आपके ऑब्जेक्टिव में, आपके विजन में आपका साथ दे सकते हैं, वो अपने आप आपको दिखने शुरू हो जाते हैं। अगर आविष्कार इतनी आसानी से हो गए होते तो सबने कर लिए होते। राइट ब्रदर्स ने एक एरोप्लेन उड़ने का सपना देखा, कितने एक्सपेरिमेंट्स उनके फेल हुए। जब उन्होंने पहली बार बोला कि जैसे चिड़िया उड़ के एक स्थान से दूसरे स्थान पे जा सकती है, तो हम मनुष्य भी एक जगह से उड़ के दूसरी जगह पे जा सकते हैं। बट लोगों को यकीन नहीं हुआ, उन पे हंसे। लेकिन राइट ब्रदर्स ने उनकी नहीं सोची और उनकी सुनी भी नहीं। उनको पता था हमने ये क्रिएट करना और हम करके दिखाएंगे। उन्होंने स्टेयरकेस का आखिरी स्टेप नहीं सोचा, उन्होंने पहला सोचा, दूसरा तीसरा अपने आप मिलते रहे और आज हम जिन एयरप्लेन्स पे खुशी से उड़ रहे हैं वो उनकी बदौलत है। We should acknowledge this beautiful life which has been given to us. This is one.
Find out that one event, वो खूबसूरत चीज जो आपसे बाहर निकली है, जो आप करना चाहते हो, उसको आइडेंटिफाई करो। फाइंड आउट that man जो मिरर में आपके सामने खड़ा होता है, जिससे आप कभी बात नहीं करते हो, उसको सुनो और उस लाइफ पे आगे बढ़ो। ता जिंदगी भर हम अपने माँ बाप की खुशी के लिए, बीवी की खुशी के लिए, गर्लफ्रेंड की खुशी के लिए, बच्चों की खुशी के लिए, दोस्तों की खुशी के लिए चलते हैं, जीते हैं और करते हैं, बट हम कभी किसी को सेटिस्फाई नहीं कर पाते। करते रहिए, ये समाज है, दुनिया ऐसी बनी है, करना ही पड़ेगा। क्यों हम रुकेंगे यार, हम बने ही इसलिए। लेकिन एक इंसान जिसकी वजह से आप चलते हैं, जिसकी वजह से आप सोचते हैं, उसको एक मौका तो दीजिए खुद से रूबरू होने का। The person inside you, talk to them, hear to him, you will find that way and then your life is done to the most subtle happiness and freedom with no one disturbing you ever.